जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channel all QP study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग इस अखबार में देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है कांस्टेबल जीडी की परीक्षा में, ठीक है, सफल होंगे तीन लाख विद्यार्थी, ठीक है, तीन लाख विद्यार्थी। चूँकि आप लोगों की वैकेंसी यहाँ पर जो आई है पच्चीस हज़ार के समथिंग आप लोगों की वैकेंसी आई हुई है, जिनमें से तीन लाख वैकेंसी जो है, तीन लाख जो है स्टूडेंट जो आए हैं वो एग्जाम में जो आए हैं क्वालिफाई किए जाएंगे, ठीक है। अब तीन लाख एग्जाम में क्वालिफाई यहाँ पर बच्चे किए जाते हैं, हैं तो अभी आप लोगों का जो है फिजिकल होने वाला है, ठीक है, क्या होने वाला है, फिजिकल। तो फिजिकल में आप लोगों को जो है यहाँ पर कितने बच्चे जाएंगे, जितने एग्जाम में जो है सिलेक्ट किए गए बच्चे वो सारे के सारे फिजिकल में आप लोगों के जाएंगे। उसके बाद फिजिकल में जो है जो बच्चे क्वालिफाई होंगे उनको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। किसके लिए बुलाया जाएगा, जितने बच्चे क्वालिफाई करेंगे उसको उनको जो है मेडिकल के लिए जो है बुलाया जाएगा। इसके साथ साथ अभी उनका जो है मेडिकल कंप्लीट होने के बाद उनका जो है डीवी हो गया, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी कराया जाएगा है। फिर उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके बाद जो है बच्चे बचे रहेंगे वहाँ पर जो है, क्योंकि आप लोगों की वैकेंसी जो पच्चीस हज़ार के समथिंग है तो पच्चीस हज़ार बच्चे ही वहाँ पर सिलेक्ट किए जाएंगे, एक्स्ट्रा बच्चे सिलेक्ट किए नहीं जाएंगे। तो इसका क्या प्रोसेस है, है जो है उसके बारे में आप लोगों को सारी जानकारी दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को अनअकैडमी की बेस्ट ऑफर्स के बारे में बताना चाहता हूँ। अनअकैडमी यहाँ पर लाया हुआ आइकॉनिक आप लोगों के लिए ऑफर जो कि लाया हुआ है एनडीए 2022 एस्पिरेंट की जो है यह यहाँ पर वैकेंसी के लिए यहाँ पर लाया गया है। इसमें आप लोगों को ऑफर कुछ इस प्रकार से है कि यदि आप लोग जो है बारह महीने का एनडीए का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, जी हाँ दोस्तों है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आप लोग एनडीए का लेते हैं बारह महीने का, तो एसएसबी का प्लस सब्सक्रिप्शन आप लोगों को बिल्कुल मुफ्त मिलने वाला है। और ये ऑफर आप लोगों का चौदह दिसंबर से लेकर सोलह दिसंबर तक रहने वाला है। तो यानी कि आप लोगों के दो दिन का समय मिल रहा है, फटाफट जाकर जो है लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया परचेज कर लीजिए। इसके साथ साथ एनडीए यहाँ पर स्पेशल ऑफर निकाला हुआ है, यदि आप लोग एनडीए प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं चौबीस महीने का तो चार महीने का कोर्स आप लोगों को बिल्कुल मुफ्त मिलेगा। इसके साथ साथ आप लोगों को Commando 2.0 बैच की वैकेंसी आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा आप लोग जो है जो है एयरफोर्स वाई ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं उसके भी यहाँ पर आप लोगों को कोर्सेज मिल जाएंगे। यही नहीं, यहाँ पर आप लोगों को अनअकैडमी पर इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के माध्यम से आप लोगों को सारी क्लासेस कराई जाती हैं, लेक्चर्स आप लोगों को क्लास मिल जाएंगे यहाँ पर है। इसके साथ नोटबुक मिल जाएंगे, आप लोग प्रीवियस को क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और यहाँ तक कि यहाँ पर आप लोगों को जो है सिर्फ डिफेंस की तैयारी नहीं कराई जाती, बल्कि आप लोग किसी भी जो है एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं सभी एग्जाम की तैयारी कराई जाती है। आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, हमारा कूपन कोड है QP10। जी हाँ दोस्तों, कूपन कोड हमारा लगा देना QP10 है, आप लोगों को दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आप लोग इनकी बैचेज को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, फटाफट जाकर परचेज कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स आप लोगों को SSC GD के जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ जाना। आने के बाद यहाँ पर आप लोगों को 19 नंबर पेज पर आप लोगों को आना होगा। 19 नंबर पेज पर जब आएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर जो है तेरह दशमलव चार जो लिखा हुआ है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो क्या किस प्रकार से सिलेक्शन किया जाएगा। Male and female candidate will be जो है short list state area wise आप लोगों को शॉर्ट लिस्ट किए जितने बच्चे रहेंगे मेल और फीमेल, ठीक है, शॉर्ट लिस्ट स्टेट वाइज आप लोगों को यानी कि राज्य वाइज आप लोगों को स्टूडेंट जो है सिलेक्ट किए जाएंगे। उसके बाद एरिया वाइज जो है उनको जो है शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, कैटेगरी वाइज शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। उसके बाद जो है आप लोगों का कंप्यूटर जो एग्जामिनेशन हुआ था उसके अकॉर्डिंग आप लोगों की मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। और इस मेरिट लिस्ट में ये जो एग्ज़ाम आप लोगों का हुआ है, ठीक है, इस एग्ज़ाम में जो मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी इसमें आप लोगों को एनसीसी के नंबर भी जुड़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को एनसीसी यदि कर रखा है आप लोगों को तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा बेनिफिट आप लोगों को मिलने वाला है। यदि आप लोगों के पास सी सर्टिफिकेट है तो आप लोगों को पाँच नंबर का छूट मिलेगा, बी सर्टिफिकेट है तीन नंबर आप लोगों को मिलेंगे, और जो है यह यदि आप लोग ए सर्टिफिकेट है दो नंबर, यानी कि आप लोग एग्जाम में जितने भी नंबर आ रहे हैं उसमें आप लोगों के ये नंबर जुड़ जाएंगे, ठीक है। यानी कि सौ में से यदि आप लोग जो आए हैं सत्तर नंबर आ रहे हैं तो आप लोगों के पास सी सर्टिफिकेट है तो आप लोगों का प्लस पाँच नंबर हो जाएगा, तो आप लोगों को टोटल पचहत्तर नंबर यहाँ पर हो जाएगा। ये नंबर आप लोगों को जो है एग्जाम के नंबर में ही जुड़ेंगे, ठीक है, कहीं और नहीं जुड़ेंगे। ये नहीं कि आप लोगों को फिजिकल में मेडिकल में छूट दिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं। आप लोगों को जो है ये पाँच नंबर जो है ये आप लोगों के जो है एग्जाम के नंबर में ही जुड़ने वाला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को जो है पीटी एंड पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। जितने बच्चे जो है यहाँ पर सिलेक्ट किए जाएंगे एग्जाम में उनको पीटी एंड पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ पर number of candidate shortlist PT and PST on the basis of their merit of computer based examination will be about बारह टाइम ऑफ नंबर, यानी कि जितनी वैकेंसी है आप लोगों को, ठीक है, वैकेंसी जितनी है उसमें से जो है आप लोगों को जो है बारह गुना बच्चे, यानी कि आप लोगों को पच्चीस हज़ार के समथिंग वैकेंसी है, है तो इसके जो है, है बारह गुना बच्चे जो आए हैं, यानी कि तीन लाख के समथिंग बच्चे जो है आप लोगों को जो है, है यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है। फिजिकल के लिए तीन लाख बच्चे बुलाए जाएंगे। अब इसमें से जो आए हैं जितने बच्चे क्वालिफाई होते हैं फिजिकल में, जितने बच्चे क्वालिफाई होंगे सभी के सभी बच्चों को जो आए हैं मेडिकल के लिए बुला लिया जाएगा, ठीक है। किसके लिए? मेडिकल के लिए जितने बच्चे सिलेक्ट होंगे फिजिकल में सभी को मेडिकल के लिए बुला लिया जाएगा। अब मेडिकल में जितने बच्चे सिलेक्ट होंगे, ठीक है, मेडिकल में जितने बच्चे सिलेक्ट होंगे उसी समय, ठीक है, मेडिकल कराने के तुरंत बाद ही जितने बच्चे सिलेक्ट हो जाएंगे उनका उसी समय जो है डीवी करा लिया जाएगा, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उनका होगा। उसके बाद जितने बच्चे बचेंगे, ठीक है, उनका एक फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, ठीक है, क्योंकि आप लोगों की वैकेंसी पच्चीस हज़ार है, ठीक है, पच्चीस हज़ार आप लोगों की वैकेंसी है। यदि वहाँ पर तीस हज़ार बच्चे, ठीक है, तीस हज़ार बच्चे मान लीजिए वहाँ पर सिलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को मेरिट को थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया जाएगा, पॉइंट फाइव है, ठीक है, तो वहाँ पर बच्चे जो है बहुत सारे बच्चे जो है वहाँ से छट जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों की जितनी वैकेंसी है वहाँ पर उतनी जो है वैकेंसी में आप लोगों को बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा, मेरिट को थोड़ा सा हाई कर दिया जाएगा तो बच्चे ऑटोमेटिक यहाँ पर छट जाएंगे, ठीक है। इसी प्रकार से आप लोगों को सिलेक्शन किया जाएगा। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग सारी चीज़ें समझ मार समझ रहे हैं। इसके अलावा आप लोगों को कोई डाउट होता है तो आप लोग comment करके पूछ लेना, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है। तो हम लोग ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।